इस साल ये 6 टाइब के डिजाइन है सूट ट्रेंड में रहने वाले हैं नमबर पन पर है ड्रेपिंग स्टाइल सूट तो इस तरह के सूट पार्टी में साधी में फंक्शन में काफी ज़्यादा पहने जाएंगे और ये आपको अमीजिंग लुक भी देंगे तो आप इन इन पैटन में आप ड्रेपिंग स्टाइल ड्रेस वाले सूट आप ले सकते हैं जो की आपके लुक को और भी ज़्यादा बढ़ा देंगे नेश्ट जो ट्रेंड में रहेंगे वह आलिया कट कुड़ती वाले सूट तो देखिए पहले नायरा कट सूट चले थे पर इस साल आलिया कट सूट इस थरह के चलने वाले हैं जिसमें कुड़ती का पैटन इस थरह से भी सेप में रहता है और कुड़ती में घेर प्लेट्स में रहता है जो की काफी ज़्यादा स्टाइलिस लुक देता है साधी पार्टी फंक्षन किसी भी अकेशन पर आप इस सूट को पहन सकते हैं ये काफी कंप्टिबल होते हैं Next जो सूट ट्रेंड में रहने वाले हैं वह है स्रग स्टाइल सूट स्रग स्टाइल सूट काफी ज़दा स्टाइलिस लुक देते हैं इन्हें आप old साडी कर यूज करके भी बना सकते हो या फिर आप fabric लेकर भी बना सकते हैं contrast color combination में बना सकते हो आप embroidery वाले fabric से बना सकते हैं printed fabric से आप बना सकते हो different different design में आप बना सकते हो next जो suit trend में रहने वाले हैं वो है corset dress वाले suit तो देखिए इस तरह के corset dress आप उरती और bottom जिसमें आप बना सकते हैं printed fabric से भी आप बना सकते हो और plan fabric से भी आप बना सकते हो मेरे channel पर detail में corset dress की design की कई सारी video हैं तो वो मेरे channel पर आप देख सकते हैं देखिए काफी pretty look आता है इस तरह के corset dress का अगर आपको corset dress की cutting staging की video चाहिए तो आप मुझे comment कर सकती है मैं आपके लिए video चरूर बना दूँगी next जो suit trend में रहेंगे वो है peplum style कुर्टी वाले suit तो देखिए कुर्टी peplum style रहेगी और bottom different different design में रहने वाले हैं जैसे peplum कुर्टी के साथ आप अफगानी सलवार पहन सकते हो लेयर वाला सरारा आप पहन सकते हैं पेवलां गुर्थी के साथ नॉर्मल सरारा भी आप पहन सकते हो किसी भी फैवरिक पे आप बनवा सकते हैं नेश्ट और लाश्ट जो सूट ट्रेंड में रहेंगे वो है पाकिस्तानी स्टाल सूट ये सूट काफी ज़्यादा कमपरिवल होती हैं क्योंकि ये लूस फिटिंग के होते हैं और ये पहनने के बाद आपको काफी श्टालिक्स लोग देती हैं प्लैन फैवरिक में या फिर प्रिंटेड फैवरिक में किसी भी तरह की फैवरिक से आप बना सकते हो आपको ये वीडियो कैसी लगी अच्छी लगी हो तो लैक्षर कर दें चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दें और आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि आपको इनमें से कौन सा फैसन कौन सा डिजैन सबसे ज़्यादा पसंद आया हुआ है